यहाँ पर PM किसान के लिए पैसा आप उठाते हैं, यानी कि पैसा आपको मिलता है, तो जो किसान EKYC नहीं भरे होंगे उन्हें भुगतान नहीं होगा। यानी कि जिनका EKYC अभी नहीं हुआ है तो जल्द ही EKYC करवा लें, उनका EKYC नहीं होगा तो पैसा नहीं मिलेगा। इसमें सारा जानकारी मैं दे रहा हूँ कि कितने किसान हैं। जैसे यहाँ पर मार्च तक 85 लाख किसानों को कराना होगा EKYC, यानी कि इतना लोग KYC नहीं करवाए हैं। जानेंगे इसका पूरा जानकारी। राज्य के पेंशनधारियों को इस तरह किसानों को भी अब देना होगा लाइफ सर्टिफिकेट। PM Kisan Samman Nidhi पाने के लिए केंद्र सरकार ने यह नई व्यवस्था की है कि हालांकि इसके लिए उन्हें डॉक्टर से लिखवाने की जरूरत नहीं है, उन्हें सिर्फ लंबित पोर्टल पर जाकर EKYC भरना होगा। केंद्र सरकार ने सम्मान निधि पाने वाले लगभग 85 लाख किसानों के लिए EKYC जरूर कर दिया है। इस साल हर साल में 31 मार्च तक उन्हें EKYC कर देना होगा। जो किसान इस बार EKYC नहीं करेंगे उन्हें सम्मान निधि का भुगतान नहीं हो पाएगा। सरकार की इस नई व्यवस्था में जिन किसानों का मोबाइल आधार से लिंक होगा वह घर से ही EKYC कर सकते हैं। पोर्टल पर प्रक्रिया शुरू करते ही उन्हें मोबाइल पर OTP आ जाएगा। OTP डालने के बाद किसान EKYC के लिए जरूरी हर जानकारी पोर्टल पर खुद भर सकते हैं। लेकिन जिनका मोबाइल आधार से लिंक नहीं होगा उन्हें निकट के सुविधा केंद्र में जाना होगा। उसके लिए केंद्र सरकार ने सुविधा दी है कि राशि भी तय कर दी गई है। किसानों को इस काम के लिए केंद्रों पर 15 रुपये भुगतान करना होगा। तो यानी कि आपको CSC centre जाना होगा। CSC centre से आप जाकर वहां से आप EKYC करवा सकते हैं। यहाँ पर लिखा है, राज्य के कृषि विभाग में निलंबित होना होगा। यहाँ पर राज्य के 84.5 लाख किसानों को PM किसान से सम्मान निधि की राशि मिलती है। हर साल किसानों को 6,000 रुपये दिए जाते हैं। यह राशि उन्हें 2,000 की 3 किस्तों में दी जाती है। लेकिन इनके लिए किसानों के राज्य कृषि विभाग ने निबंधित होना होगा। पहले इसी निबंधन के आधार पर भुगतान होता था, लेकिन केंद्र सरकार ने 1 दिसंबर 2019 से इस योजना में भुगतान को आधार बेस्ड कर दिया है। लिहाजा किसानों को आधार कार्ड के आधार पर ही भुगतान होता है। पारदर्शी के लिए अब सरकार ने EKYC जरूर कर दिया है। यह व्यवस्था एक तरह से पेंशनधारियों के लिए जरूरी लाइफ सर्टिफिकेट जैसा ही है। तो यहाँ पर देखें कि PM Kisan Samman Nidhi के लिए जरूर EKYC के लिए यहाँ पर इतना लोग मिलती है राशि और इतना 6,000 रुपये प्रति साल में इनको मिलता है और इंस्टॉलमेंट यहाँ पर दिया गया है। KYC में आपको कितना रुपये लगेगा, यही थी छोटी सी अपडेट। आप सभी को वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप सभी को हमेशा मिलते रहे।